Hello everyone welcome back to my channel. So guys आज के लेक्चर में हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन जो है लास्ट क्वेश्चन है इस चैप्टर का। इसके बाद ये चैप्टर फिनिश हो जाएगा, बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा MANAGEMENT OF WORKING CAPITAL। ठीक है, इसके बाद हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। सो गाइस क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, ये थोड़ा अलग है, बिल्कुल डिफरेंट है। अभी तक हमने ऐसा क्वेश्चन नहीं किया है और इसमें अलग किया है, वो देखते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। लिखा है following information is given to you in respect of new business. Total estimated sales 18 lakh per annum, इतना सेल होता है। फिक्स्ड एक्सपेंसेस दे रखा है 36,000 पर एनम दे रखे हैं। वेरिएबल एक्सपेंसेस दे रखा है सिक्स परसेंट ऑफ सेल, तो six percent of sale variable expenses है। तो हम एक काम करते हैं, इसको निकाल लेते हैं। Six percent of sale, sale कितना है अठारह लाख, इसका सिक्स परसेंट अगर आप निकालोगे तो ये आएगा एटीन सिक्स वन जीरो एट, तो ये आएगा इतना। ठीक है, six percent of sale, six percent of sale हमने यहाँ पे वेरिएबल एक्सपेंसेस निकाल लिया है, एक लाख आठ हजार आएगा लगभग। ठीक है, आगे चलो। सेल प्राइस हमें यहाँ पे गिवन है twenty percent above the cost of purchase, twenty percent above cost of purchase, जो हमने परचेज किया उससे ट्वेंटी परसेंट एबव। ऐसे सपोज हमने सेल किया है यहाँ पे इतना, तो जो हमने सेल किया उससे बीस परसेंट ज्यादा एक तरीके से। ठीक है, तो यानी कि एक सौ बीस, सौ बटे एक सौ बीस कर देंगे, परचेजेस निकल आएगा। आगे क्या है, स्टॉक टर्नओवर रेशियो दे रखा सिक्स टाइम्स इन अ ईयर। ठीक है, अब देख रहे हो आप इसमें सारी चीजें हमें अलग अलग दे रखी है एकदम, अभी शायद आपको समझ भी ना आ रहा हो, लेकिन जब हम इसे करेंगे तो इजीली आसानी से हो जाएगा। The sale and purchase will be evenly spread throughout the year. All sales will be for cash, but but one month credit for purchase. सारी की सारी सेल जो है वो कैश में होती है, तो मतलब क्रेडिटर सॉरी डेटर्स तो आएंगे ही नहीं, सारी की सारी कैश में होती है, लेकिन जो वन मंथ क्रेडिट रहता है किसको रहता है, परचेजेस को। ठीक है, आगे हमसे कह रहा है, हाँ, तो यानी कि क्रेडिटर्स आएंगे, डेटर्स नहीं आएंगे। Current liability side you are required to calculate. अब देखो क्या निकालना है हमें, estimated profit for the year. हमें प्रॉफिट भी निकालना है, जैसे सेल होता है, सेल में से परचेज माइनस करेंगे, ग्रॉस प्रॉफिट निकल कर आएगा, एक्सपेंसेस माइनस करेंगे, वेरिएबल फिक्स दोनों दे रखे हैं, दोनों को माइनस करना पड़ेगा, तब हमारा नेट प्रॉफिट निकल कर आएगा। ठीक है, आगे कह रहा है एवरेज वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट, वही वर्किंग कैपिटल निकालेंगे। वर्किंग कैपिटल यहाँ पे स्टॉक निकालेंगे वही, लेकिन यहाँ पे raw material, W I P, finish goods कुछ नहीं है, डायरेक्ट स्टॉक लिखेंगे और ये स्टॉक टर्नओवर रेशियो में गिवन है, इसकी हेल्प से निकालेंगे। और करंट असेट्स में कुछ भी नहीं है, डेटर्स भी नहीं आएगा, ठीक है, ना ही कोई कैश है, कुछ भी नहीं आता। हाँ कैश होगा, कैश होगा, मैं अभी बताऊंगी कैश कैसे कैश आएगा। ठीक है, उसके बाद आता है करंट लायबिलिटीज। करंट लायबिलिटीज में यहाँ पे तो कुछ है ही नहीं, बस केवल क्रेडिटर्स है, तो हम क्रेडिटर्स लिखेंगे और दोनों को कर देंगे माइनस, तो वर्किंग कैपिटल निकल कर आएगा। तो आइए इस क्वेश्चन को शुरू करते हैं। देखो गाइस, सबसे पहले इस क्वेश्चन को स्टार्ट करने का तरीका ये है कि आप ये निकालो estimated profit for the year, पहले आप इसे निकालो। इसे कैसे निकालेंगे, आइए स्टार्ट करते हैं।
मैं बुक भी यहीं रखी रहने देती हूँ ताकि कोई भी अगर आपको कुछ भी पूछना है, मतलब कुछ भी दिक्कत होती है, हमें कुछ लगता है कुछ छूट रहा है या देख नहीं पा रहे हैं किसी को, तो अभी हैंड टू हैंड देख लेंगे, इसलिए बुक भी यहीं पर है। तो सबसे पहले हम लिखेंगे calculation of estimated profit for the year, हम ए पार्ट कर रहे हैं और यहाँ पे हेडिंग डालेंगे सेल। सबसे पहले हमारा सेल कितना हुआ है हम वो लिखेंगे। सेल हुआ है हमारा अठारह लाख पर एनम है, तो यहाँ पे इस तरीके से करेंगे। यहाँ पे जो सेल हुआ है वो लिखेंगे, अठारह लाख का सेल हुआ है तो ये लिखेंगे अठारह लाख। अब उसके बाद हम परचेजेस लेंगे, परचेजेस मतलब माइनस करेंगे, तो यहाँ पे लिखेंगे हम, तो अब यहाँ पे लिखेंगे हम परचेजेस। और परचेजेस देखो कैसे निकालना है, यहाँ पे जो हम परचेजेस कैसे निकालेंगे, देखो जो भी सेल हुआ है, यानी कि सेल हुआ अठारह लाख का, इसमें बोल रहा था वो सेल प्राइस, जो सेल प्राइस रहा है वो कितना रहा है, ट्वेंटी परसेंट एबव रहा है, यानी कि किससे ज्यादा रहा है, कॉस्ट ऑफ परचेज, जितना हमने परचेज किया है ना उससे बीस परसेंट हमने एक्स्ट्रा प्राइस रखे हैं अपने सेलिंग प्राइस के, ठीक है। तो एक्स्ट्रा रखे यानी कि सौ अगर है तो एक सौ बीस रखे होंगे, है ना, एक सौ डिवाइडेड बाय एक सौ बीस, तो ये हम करेंगे, तो ये जो कैलकुलेट करेंगे तो ये आएगा हमारा पंद्रह लाख। आप इसे कैलकुलेट करना तो पंद्रह लाख आएगा, ठीक है। तो इसको माइनस हम करेंगे, यहाँ पे मिलेगा हमें तीन लाख, ओके। तो ये जो है ये क्या आ गया हमारा ग्रॉस प्रॉफिट। अभी हमने कोई भी एक्सपेंस माइनस नहीं किया है, केवल सेल जो किया उसमें से परचेज घटाया, तो उसका मतलब ये हमारा ग्रॉस प्रॉफिट निकल कर आ गया, ओके। अगर ग्रॉस प्रॉफिट आप वैसे भी निकालते, क्योंकि हमें पता है हमने बीस परसेंट ज्यादा पे सेल करा है, मतलब जो भी हमने परचेज किया था उससे बीस परसेंट कमाया है, तभी तो हमने ज्यादा का सेल किया, प्रॉफिट पाया है। तो अगर आप ऐसे भी करोगे तो भी देखो यही आएगा अठारह लाख, बीस परसेंट एक्स्ट्रा सेल किया एक सौ बीस का, करके देखना यही आ जाएगा, ठीक है। चाहो तो करके देख लो, तीन लाख ही आएगा, मैं आपको करके दिखा भी देती हूँ, परेशान नहीं हो आप। अठारह लाख, ठीक है, इसका हमें कितना निकालना है, बीस डिवाइडेड बाय एक सौ बीस, ठीक है, ये आ गया तीन लाख, ठीक है। तो यही हमने करा है यहाँ पे। अब, अब माइनस करेंगे एक्सपेंसेस, अभी हमने एक्सपेंसेस का कुछ भी नहीं किया था, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे एक्सपेंसेस। एक्सपेंसेस हमारे दो हैं, एक तो है वेरिएबल और एक है फिक्स्ड। तो फिक्स्ड एक्सपेंसेस लिखती हूँ पहले। फिक्स्ड एक्सपेंसेस तो फिक्स्ड है, वो है हमारे पास में कितना, thirty six thousand per annum. ये बुक में गिवन है हमें, मैं अपने पास से नहीं लिख रही हूँ। वेरिएबल एक्सपेंस हमसे कह रहा था सिक्स परसेंट ऑफ सेल का, तो सिक्स परसेंट है सेल्स का। सिक्स परसेंट कितना होगा सेल्स का, सेल है अठारह लाख, अठारह लाख का छह परसेंट अभी हमने निकाला था बुक में ही, वो आया था वन जीरो एट और ट्रिपल जीरो, तो ये टोटल हो जाएगा one forty four triple zero. इसको यहाँ लिख लेते हैं, One forty four triple zero, ठीक है। तो ये तो हमारा है प्रॉफिट, ग्रॉस प्रॉफिट, लेकिन ग्रॉस प्रॉफिट में से अभी हमें क्या निकालना, नेट प्रॉफिट निकालना। नेट प्रॉफिट कैसे निकलता है, जब ग्रॉस प्रॉफिट में से हम माइनस करते थे अपने एक्सपेंस, तो ये जो एक्सपेंसेस है हम इन्हें माइनस करेंगे, लेस करेंगे किसमें से, ग्रॉस प्रॉफिट। ग्रॉस प्रॉफिट है तीन लाख, एक्सपेंसेस है ये one forty four triple zero, तो इसको माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या निकल कर आएगा भैया, नेट प्रॉफिट निकल कर आएगा। इसको माइनस करोगे तो ये आएगा one fifty six triple zero, ये आया है हमारा नेट प्रॉफिट। आगे समझ में? आसान था निकालना, इजी है, आसानी से कर लेंगे, बस ये क्वेश्चन अलग है, बाकी क्वेश्चंस की तरह नहीं है, इसलिए हमने इसे करा है। तो ये होता है हमारा कैलकुलेशन ऑफ प्रॉफिट। अब अभी कहानी खत्म नहीं, अभी ये एक ही पार्ट हुआ है, हमसे दो पार्ट किया था क्वेश्चन निकालने के लिए, अभी हमने एक ही पार्ट करा है। दूसरा पार्ट हमारे पास अभी बचता है, वो है average working capital requirement. Working capital निकालना है। तो गाइज मैं ना इसके नीचे यहीं पे कर रही हूँ बी पार्ट भी, तो एक सेकेंड रुको। इस तरीके से मैंने लिख लिया यहाँ पे एवरेज वर्किंग कैपिटल रिक्वायर और बी पार्ट मैं इसी के नीचे कर रही हूँ। तो सबसे पहले देखो हम क्या लिखते थे, हमेशा की तरह करंट असेट्स लिखते थे, तो यहाँ पे मैं वही सेम हेडिंग डालूंगी करंट असेट्स। अब करंट असेट्स को ए मानेंगे, ठीक है। अब करंट असेट्स में हमारा रॉ मटेरियल आता था जो कि यहाँ पे गिवन नहीं है, डब्ल्यू आई पी आता था वो भी गिवन नहीं है, यहाँ पे फिनिश्ड गुड्स आता था वो भी गिवन नहीं है, केवल एक स्टॉक टर्नओवर रेशियो गिवन है। तो क्या हम उससे कुछ कर सकते हैं, देखते हैं, लिखते हैं, स्टॉक लिखते हैं। अगर हम स्टॉक निकालना चाहें तो कैसे निकालेंगे, कॉस्ट ऑफ सेल, ये फॉर्मूला होता है, cost of sale divided by stock turnover ratio. यहाँ पर स्टॉक टर्नओवर रेशियो तो हमें गिवन है बुक में, तो इसी की हेल्प लेंगे हम, स्टॉक टर्नओवर रेशियो ये कितना है। अब देखो इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे, कॉस्ट ऑफ सेल यानी कि सेल करने पे जो खर्चा आ रहा है वो कितना था, परचेजेस वाला, यस फिफ्टीन वाला, फिफ्टीन लाख हम लेंगे यहाँ पे। उसके बाद डिवाइड करेंगे सिक्स से, जब इसे सिक्स से डिवाइड करेंगे तो ये आपको मिलेगा लगभग ढाई लाख, ठीक है। अभी ये खत्म नहीं हुआ, अभी हमने स्टॉक निकाला है। अब करंट सेट्स में यहाँ पे और क्या आ सकता था, डेटर आते थे वो भी नहीं है, कोई प्रीपेड एक्सपेंसेस नहीं है वो भी नहीं लिख सकते हम। यहाँ पे कैश लिखेंगे। अब कैश देखो मैं बताती हूँ कैश कैसे आएगा। कैश कैसे आएगा, हम ये एज्यूम करेंगे कि जो भी एक्सपेंसेस हमने पे किया उसके लिए हमारे पास वन वन मंथ का कैश अवेलेबल है, ठीक है। हम यहाँ पे कुछ एक पॉइंट लिखेंगे, मैं आपको भी बताती हूँ। हम यहाँ इधर एक छोटा सा नोट लिखेंगे, नॉट वन कह सकते हो उसे आप। यहाँ पे हम लिखेंगे कि हम ये एज्यूम करते हैं उस बिजनेस में, इट इज एज्यूम, ये हम एज्यूम कर रहे हैं, इट इज एज्यूम दैट कि बिजनेस, जो बिजनेस था मस्ट कीप, उसके पास था, हमने ये एज्यूम करा है, ठीक है। और ये आपको लिखना है एग्जाम में भी, मिनिमम मिनिमम कैश या कैश बैलेंस, ठीक है, टू पे, क्या करने के लिए, at least to pay his one month expense. जो एक महीने का एक्सपेंस है कम से कम उसको पे करने के लिए उसके पास कुछ ना कुछ तो जरूर कैश होगा, हमने ये एज्यूम करा है, to pay his one month expense, ठीक है। तो अब देखो एक्सपेंस कौन से थे, दो ही थे, एक तो वेरिएबल एक्सपेंसेस था और एक था फिक्स्ड, फिक्स्ड एक्सपेंस मतलब फिक्स्ड खर्चा, ठीक है। तो इसके लिए हम वन मंथ निकालेंगे, जैसे कि, अ, cash required to pay fix expenses for one month, one month के लिए कितना था पहले, वो कितना था, डिवाइड बाई ट्वेल्व करेंगे तो वन मंथ निकल आएगा। ऐसे फिक्स्ड एक्सपेंसेस कितना था, डिवाइड बाई ट्वेल्व करेंगे वन मंथ निकल आएगा। तो वन वन मंथ के जो अमाउंट आएंगे उन दोनों को जोड़ेंगे और वो हम कैश में दिखाएंगे। देखो मैं बताती हूँ कैसे करना है अभी। जैसे यहाँ पे हमें गिवन है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में हमें यहाँ पे गिवन है फिक्स्ड एक्सपेंसेस दे रखा है थर्टी सिक्स थाउजेंड, तो फिक्स्ड एक्सपेंसेस है थर्टी सिक्स थाउजेंड, ये टोटल है। अगर हमें एक मंथ का निकालना तो डिवाइड करेंगे ट्वेल्व से तो एक मंथ का आएगा थ्री थाउजेंड। ऐसे वेरिएबल एक्सपेंस का निकालेंगे, वेरिएबल एक्सपेंस हमें दे रखा था, अ, six percent of sale, sale का सिक्स परसेंट था तो वो हमारा निकल के इतना आया था, ठीक है। अब इसको भी हम डिवाइड करेंगे ट्वेल्व से क्योंकि हमें वन मंथ का निकालना है, ये आएगा नाइन थाउजेंड। अब ये दोनों जो वन मंथ के एक्सपेंस है इनको प्लस करो बारह हजार और यही बारह हजार हम दिखाएंगे अपने कैश में, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे लिखेंगे बारह हजार जो कि हमें कैश में दिखाने हैं, ये बारह हजार यहाँ आ जाएगा और बारह हजार कैसा आया, तीन हजार प्लस नौ हजार और वर्किंग नोट वन ऐसे रेफर कर देंगे, ठीक है। अब इसको टोटल कर लो, फिर हम यहाँ पे हेडिंग डालेंगे current assets, sorry current liability. Current liability में हमें यहाँ पे केवल और केवल क्रेडिटर्स गिवन है और कुछ भी नहीं है। तो क्रेडिटर्स कैसे निकालेंगे, देखो परचेज जिससे करता है वो हमारे क्रेडिटर्स होते हैं। परचेज हमने कितना का किया है, पंद्रह लाख का, तो पंद्रह लाख क्रेडिटर्स हो जाएगा। और इस पे हम कितना अलाउ करते हैं, वन मंथ अलाउ करते हैं। बुक में लिखा हुआ था ना कि सारी की सारी सेल, देखो बुक में साफ लिखा हुआ है, मैं आपको दिखाती हूँ। बुक रखी किस लिए, इसलिए तो रखी थी। ये देखो यहाँ पे आप बुक में देखो साफ साफ लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ कि all sales will be for cash, सारी सेल तो कैश में होती है लेकिन but one month credit for purchase is expected, मतलब जो, अ, क्रेडिटर है उसको वन मंथ का हम टाइम अलाउ करते हैं, तो वन मंथ आएगा, वन डिवाइडेड बाय ट्वेल्व। तो इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। अब ये हम सॉल्व करेंगे तो ये हमें मिलेगा इतना। और मैंने आपसे कहा था इसको प्लस कर लेंगे, तो उसको प्लस करते हूँ तो मुझे मिलता है two lakh sixty two thousand, ठीक है। अब ये करंट असेट्स है, ये करंट लायबिलिटी का टोटल है, ए माइनस बी, वही सेम काम है। अब तो ए माइनस बी कर दो, current assets minus current liability, working capital निकालने के लिए।
Working capital इसको हम माइनस करेंगे इसमें से तो ये हमें मिलेगा वन थर्टी सेवन थाउज़ेंड ठीक है, एक लाख सैंतीस हज़ार, और यही हमारा आंसर है एक लाख सैंतीस हज़ार। ठीक है गाइस तो ये था हमारा पूरा क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आपने देख लिया किस तरीके से अलग था ये क्वेश्चन और इसमें कितना कुछ हमें करना पड़ा। हमें मतलब ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं है इजी है क्वेश्चन बस इसलिए बिल्कुल डिफरेंट था। इसमें हमें नेट प्रॉफिट निकालना था, उसके बाद current assets minus current liability करके working capital निकालना था। सो गाइज़ ये था क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन और आज के लेक्चर में इतना ही। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में एक नए लेक्चर नए टॉपिक के साथ मतलब एक नए चैप्टर के साथ, क्योंकि ये चैप्टर हो गया हमारा फिनिश ये लास्ट क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन जो कि हमने कर लिया है। सो गाइज़ अब आपको क्या करना है? अब आपका होमवर्क ये है कि चैप्टर जब फिनिश हो गया तो आपको इसके सारे क्वेश्चन पहली बात तो खुद करके देखना है, केवल वीडियो देखने से नहीं होता है। दूसरी बात, अगर आपको प्रैक्टिस करें तो इस बुक में देखो एडिशनल क्वेश्चन भी गिवन है, कुछ आपको दिल्ली यूनिवर्सिटी के क्वेश्चन मिल जाएँगे। और अगर आपके पास बुक है तो आप इलस्ट्रेशन भी कर सकते हैं, ये सब आप तो बुक में मिल ही जाएगा। और अगर आपके पास बुक नहीं है तो आप टेन ईयर के क्वेश्चन कर सकते हैं, वो भी आप अच्छे से करेंगे तो आप अच्छे से स्कोर कर पाएँगे मार्क्स एग्ज़ाम में, ठीक है? तो ये था आज का लेक्चर। इसके अलावा अभी हमारे पास कुछ नहीं है स्टार्ट करने के लिए, हम एक नया लेक्चर स्टार्ट करेंगे, नया चैप्टर। तो हम मिलते हैं एक नए वीडियो में नए चैप्टर के साथ। तब तक के लिए बाय एंड स्टे कनेक्टेड।